आज का दिन भारत के इतियास में सोन अक्षरों में लिखा जाएगा क्योंकि आज केंदर सरकार ने एतिहासिक फैसला लेती हुए जम्बू कश्मीर से धारा 370 समाप्त करते हुए जम्बू कश्मीर को केंदर शाशित प्रदेश भी गोशित कर दिया जिसका जनपर संबल की चंदोसी तेहसिल शेतर में हिंदू जागरण मंच के कारिकरताओं ने हुवारा चोक पर आतिश भाजी छोड़का जश्मन आया और केंदर सरकार द्वारा लिए इस एतिहासिक फैसले के निये जमकर प्रसंसा की वह हिंदू जागरण मंच के कोशल किशोर ने कहा कि अभी तो सही मायने में कश्मीर हमारा हुआ है वो दिन दूर नहीं कि लाहर भी हमारा होगा आज अज शाई माने में जो गुलाम कश्मीर हमारा बना रखा था धारा 370 लगा कर आज शाई माने में आयाज़ी मिली है जो जहां कोई प्लोड नहीं खरी सकता था जहां किसी पिरकार के कोई बैपसाई नहीं हो सकता था लेकिन आज भारत के घ्रह मंत्री ने वो काम करा है और भो भी आज नाक पंचमी के दिन सेज़ नाक का अफ्ताल लेकर भारत के घ्रह मंत्री ने एक ऐसा सहासिक नड़ना लिया है हम उसका पुर्जोर स्वागत करते हैं और जो हमारे स्यावा परसाज मुखरजी ते जहां उन दो है बास्त अंगिक कस्मीर हारा है और जो धार्ती का स्वार्ग Friends अब उसका जो जी रोदार होगा केंदर सरकार के द्वारा हम केंदर सरिकार के पुरी-पूरी परसंत्य आकरते हैं अधरीर से आभाहर परकरने आज उन्होंने पूरे हिंदुस्तानियों कि आज सुनिये फबभाराय चौक पर इंदु यागड मंच के त्वारा आतिसवाजी की गई है तता बिधाया तत बाठ कर gozी का देखा किया गया है तत एक अखंड भारत के लिए पिर्थम प्रयाज जो हुए है और इन्दु जागण मंच अखंड भारत के लिए संकल्पित है तदा भारत को अखंड बना कर रहेगा